भारत ने अमेरिकी विदेश विभाग की तरफ से जारी की गई उस रिपोर्ट को पूरी तरह से नकार दिया है, जिसमें अल्पसंख्यकों को लक्ष्य बनाए जाने की बात कही गई थी। Bharat के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने कहा कि किसी भी विदेश संस्था या सरकार को संविधान प्रदत्त अधिकारों से संरक्षित भारतीय नागरिकों को लेकर कोई ऐलान करने का अधिकार नहीं है। इस रिपोर्ट पर प्रतिक्रिया देते हुए विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ravish Kumar ने कहा कि Bharat को विदेश रिपोर्ट में कोई सच्चाई नजर नहीं आती है। Bharat को अपनी धर्मनिरपेक्षता पर गर्व है। Bharat विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक और बहुलतावादी समाज वाला देश है, जो काफी समय से सहिष्णुता और समावेश के लिए पूरी तरह प्रतिबद्ध है। Bharat का संविधान देश के सभी नागरिकों को उनके मूलभूत अधिकारों की गारंटी देता है, जिसमें अल्पसंख्यक समुदाय भी शामिल है। ravish Kumar ने कहा कि यह पूरी तरह से सर्वविदित है कि Bharat एक ऐसा लोकतांत्रिक राष्ट्र है जिसका संविधान सभी को धार्मिक स्वतंत्रता का संरक्षण देता है और लोकतांत्रिक सरकार धार्मिक गतिविधियों को संरक्षण और प्रोत्साहन देती है। कुमार ने कहा है कि हम किसी भी विदेश संस्था या सरकार को यह अधिकार प्रदान नहीं करते हैं कि संवैधानिक रूप से मिले अधिकारों से संरक्षित हमारे नागरिकों को लेकर कोई ऐलान करे।